एक बार फिर मोदी सरकार, भले ही देश में फिर से मोदी प्रधानमंत्री बन जाएं, लेकिन इस बार प्रधानमंत्री narendra modi को भी मालूम चल गया है कि उनका मोदी मैजिक इस बार देश में काम नहीं आया। बिहार की बात करें, उत्तर प्रदेश की बात करें, बंगाल की बात करें या फिर झारखंड की बात करें, झारखंड में भी bjp को वो कमाल नहीं दिखा जिस कमाल का इंतजार भाजपा को था। एक तरफ जहां साल 2014 और 19 में 11 से 12 सीटें लेकर एनडीए बैठी थी, वहां इस बार 9 सीट पर ही संतोष करना पड़ा है bjp को। वहीं 5 सीटें INDIA गठबंधन के खाते में गई। जी हां, 14 सीट पर लड़ाई थी। झारखंड के 14 लोकसभा सीटों पर ये चुनाव हुआ, अलग-अलग फेज में, 7 फेजों में। 4 तारीख का इंतजार देश भर में था, खासकर उन राज्यों में जहां bjp को एकदम लग रहा था कि इस बार तो हमारी ही सरकार आ रही है और हर राज्य पर राज तो bjp ही करेगी। और यही कारण था कि शुरू से ही चुनाव के तारीखों का ऐलान होता है और bjp बड़ा दावा कर देती है कि इस बार 400 पार, एक बार फिर से narendra modi की सरकार, एनडीए फिर से देश में राज करेगी और लोगों को आगे बढ़ाएगी, देश को बदलेगी। मगर अफसोस कि जब परिणाम सामने आए तो bjp को बड़ा झटका लगा है। अब भले ही narendra modi प्रधानमंत्री बन जाए, भले ही एनडीए की सरकार देश में बन जाए, लेकिन जो रुतबा, जो इज्जत narendra modi को पहले मिली थी वो इस बार देखने को नहीं मिल रही है। बिहार की बात करें, उत्तर प्रदेश की बात करें, बंगाल की बात करें या फिर झारखंड, झारखंड में देखिए 14 सीटों पर लड़ाई थी, लेकिन सिर्फ 9 सीट भाजपा के खाते में आई और बाकी जो 5 सीट है वो congress ले गई। ये बहुत बड़ा झटका भाजपा को लगा है। एनडीए जिस कॉन्फिडेंस के साथ सभी राज्यों में घूम घूम कर ये बोल रही थी कि इस बार 400 पार, आप लोगों को पता है कि नहीं कि 300 पार 4 फेज के बाद ही हो गए हैं। ये सारा बयान हमारा नहीं बल्कि एनडीए के तमाम अलग-अलग नेताओं का है। अमित शाह का भी वो बयान हम आपको याद दिलाना चाहते हैं, जब अमित शाह लगातार अलग-अलग जनसभा कर रहे थे और उस दौरान लोगों को बोल रहे थे कि एक बात आपको हम बताना चाहते हैं कि आप चुनाव का परिणाम जानना चाहते हैं तो देखिए अभी तक 4 से 5 फेज के ही चुनाव हुए हैं और ऐसे में अभी ही हमने 300 का आंकड़ा पार कर लिया है। अब वो जनता अमित शाह से पूछना चाहती है कि वो आंकड़ा किस बेसिस पे आप बता रहे थे। आप बता रहे थे कि परिणाम आप हमको सुना रहे हैं, लेकिन परिणाम तो कुछ और ही देखने को मिला। 300 पार भी भाजपा नहीं कर पाई, एनडीए जो है वो 300 के पहले ही लटक गई। और झारखंड में भी हाल बहुत बुरा हुआ। झारखंड में 9 सीटों पर ही एनडीए को बैठना पड़ा, नौ सीट लेकर ही संतोष जता रही है। बाकी ये तस्वीरें जो हैं वो बयां कर रही है कि ज़्यादा अगर आप कॉन्फिडेंट हो जाते हैं तो आपको ऐसे ही नतीजे देखने को मिलते हैं। बाकी अभी झारखंड में भी BJP का हाल ठीक नहीं है, बिहार में भी ठीक नहीं है, यूपी में भी ठीक नहीं है और वेस्ट बंगाल में भी ठीक नहीं है। बाकी और भी अलग अलग राज्यों की खबर आप तक पहुंचाएंगे। आप देखते रहिए First Bihar Jharkhand. धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे, अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.